असली वशीकरण जड़ी, प्यार मरते दम तक गुलामी करेगा। पंद्रह मिनट में आपके प्यार की कॉल आ जाएगी। जी हाँ, यदि आप वशीकरण कर करके थक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए मोहब्बत में जीत हासिल करने की बहुत ही पावरफुल और एक महाशक्तिशाली वशीकरण जड़ी के बारे में आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं, देख लेते हैं और जो है क्या नाम, जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इसको जहां हम बताएंगे वहां इसको बांध लेते हैं, ठीक है, वहां इसको बांध देते हैं तो आपको अपने प्यार को अपने करीब ला सकते हैं, अपनी मोहब्बत को अपने प्यार में तड़पा सकते हैं, बेचैन कर सकते हैं, प्यार में पागल दीवाना बना सकते हैं। लड़का लड़की हर समय आप ही के बारे में सोचेगी, हर समय आप ही के बारे में बात करेगी, आप ही के ख्यालों में वह खोई रहेगी। आप जैसे जैसे उससे चाहेंगे वह वैसे वैसे करने लगेगी। इसके बांधते ही जो भी व्यक्ति आपके समीप आएगा वो ऑटोमेटिक ही आपसे वशीभूत हो जाएगा, वो आपके आकर्षण में आ जाएगा। जी हाँ, यह इतनी पावरफुल जड़ी है कि इसको आपको जहाँ हम बताएंगे वहाँ इसको बांध लेना है और जैसे ही वो आपके पास आएगा वह आपके वशीभूत हो जाएगी या हो जाएगा। किसी के लिए भी इसको आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी तांत्रिक, मौलवी, बाबा, पंडित किसी के पास जाने की कोई आवश्यकता नहीं। आप खुद से इस जड़ी को ला सकते हैं। कहाँ ये जड़ी मिलेगी, ठीक है, कैसे इसको बांधना है, क्या करना है, सारा कुछ मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए अब मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। इसको कोई भी व्यक्ति ला सकता है, खुद से ला सकता है, ठीक है। इसके लिए आपको कोई बहुत ज़्यादा पैसे भी नहीं खर्च करने, आप मुफ्त में इस जड़ी को ला सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इसमें दिन बताता हूँ कि यह जो जड़ी है किस दिन लानी है, ठीक है। यह जड़ी आपको शनिवार और मंगलवार, ठीक है, शनिवार और मंगलवार हफ्ते में दो दिन इस जड़ी को आप ला सकते हैं और इसको बांध सकते हैं। इसको का इसका सबसे पहले मैं आपको नाम बता देता हूँ। यह कुछ और नहीं, सिर्फ और सिर्फ चिरचिटा की जड़ है, ठीक है। चिरचिटा आप नहीं जानते हो तो इसका दूसरा नाम अपामार्ग भी है, बहुत से इसको अपामार्ग भी बोलते हैं। ये आपको अपने घर के आसपास कहीं भी आसपास में मिल जाएगी, ठीक है। और वैसे तो यह पंसारी की दुकान पर भी मिल जाती है, लेकिन जो है आपको अपने घर के आसपास भी ये बहुत आसानी से मिल जाएगी। आपको कैसे करना है, इसको कैसे लाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले इसमें मैंने दिन बता दिया है आपको, अब इसमें मैं आपको टाइम बता देता हूँ। यह जो विधि है आपको सुबह पाँच बजे से, सुबह पाँच बजे से शाम के पाँच बजे तक आपको इसको करना है, ठीक है। उसके बाद इस विधि को बिल्कुल भी न करें, ये इसकी शर्त है। आपको क्या करना है, जहाँ कहीं भी आपको चिरचिटा का पौधा मिल जाए, ठीक है, वहाँ आपको जाना है और धूप दीप दिखा करके वहाँ पर जो है उसकी पूजा कर करके आपको चले आना है और नौता दे करके चले आना है, ठीक है। फिर तीसरे दिन आपको जाना है शनिवार या मंगलवार के दिन, ठीक है। शनिवार मंगलवार के दिन जब आप जाएंगे तो इसको एक झटके में आपको उखाड़ करके ले आना है, ठीक है। एक झटके में आपको उखाड़ के लाना है और इसको आपको गंगा जल या कच्चे दूध से आपको इसको धो लेना है, साफ कर लेना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको एक हम मंत्र बता रहे हैं, उस मंत्र से अभिमंत्रित कर लेना है। वशीकरण का यह बहुत ही पावरफुल और एक महाशक्तिशाली और रियल मंत्र है, तो इस मंत्र से आपको अभिमंत्रित करना है। ओम ह्रीं क्रीम सम्मोहनम हुम फट स्वाहा। इस मंत्र को आपको बोलना है। ये वशीकरण का एक रियल और सच्चा मंत्र है। कितनी बार बोलना है इसको आपको 43 बार बोलना है, तिरालीस बार, ठीक है। कच्चे दूध से आपको धो करके इसको अपने हाथ पर रख लेना है और इस तरह से ये जो मंत्र है तिरालीस बार आपको इसके ऊपर बोल देना है। जब 43 बार आप इसके ऊपर मंत्र बोल देंगे तो ये जड़ी सिद्ध हो जाएगी। अब इसको आपको थोड़ा सा तोड़ करके किसी ताबीज में बांध करके अपने गले में धारण कर लेना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। और जैसे ही इसको आप अपने गले में धारण करेंगे, वह व्यक्ति आपके करीब आएगा, आपके पास आएगा, ऑटोमेटिक ही आपके वशीभूत हो जाएगा। और ऐसा नहीं कि वही व्यक्ति वशीभूत होगा, कोई भी व्यक्ति आपके नज़दीक आएगा तो ऑटोमेटिक ही वह आपके वशीभूत हो जाएगा और उसका जो आकर्षण है आपकी तरफ हो जाएगा। यह एक वशीकरण की रियल और सच्ची जड़ी है, तो पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ इसको आपको करना है।